př가요 वो समय हमने किया था चे में बाइड है मोड़shire करदभ पर बाछी हमने किया था कमपोज्वाइशन ओब रियन 一समें तो नहáं पर आपकी रेेंग के सबसेट की डो मेन का कि मैंने बताया था आपको कि कई कोशें में उगर सबसेट ना भी हो डोमेन का तो भी उन एलिमेंट्स के लिए वो डिफाइन है जिनकी इमेज डोमेन में होंगी तो उस लेवल 2 के कॉश्चन से आड़ शर्मा के वह देख लिएते हैं ग्या दुट ना भी में आो रुट्वाई ढते हैं सेप यह कि ख कॉश्च आडि एस हैं स्लबा हो ऐ स्वच क हुश्च कर दूच बीपसिंस वी पosit liberals टू रियल फंक्शन्स, देन, डेस्क्राइब, एप उफ जी एड जी ओ एफ, हमना आपको बताया था है, रियल फंक्शन्स में, आपके डुमेन और इंज आपको निकालने पड़ेंगी, आप देखिए, अब देखिए, डुमेन निकालने है, अब मुझे पता है, रियल फंक्शन्स में, यह नहीं होता है, जो आपकी डुमेन होगी, अब देखिए, बन माइनस एक्स को होना पड़ेगा, रिट जन इक्वल टु जीरो, इसी पर डिफाइड होगा, यह नेगेटिव पर डिफाइड होते नहीं, वह पर कॉम्पेक्स नमबर बिचला जाएगा, और हम पढ़ें, कॉम्पोशन ओफ रियल फंक्शन्स, इसका मतल अब एक्स मानस वन लेजन जीरो, इसके बाद रेंज ओप, अब रेंज एफ अब एक्स चीज़ देखिए, डोमेन मेरी क्या है, एक्स, लेस्द इक्वल टुवन है, डोमेन में, तो मानस एक्स ग्रेट देवल टू, मानस वन और one- either, गLin मानस भी प्रेट टू, एक्स, ग्रेट देएक्स बढ़ा होगी, जेरे जिरो से बढ़ा होगा, यानियरे ली बढ़ा होगी, मेरी विलस्ट क्या आएंगी जो जो उसे बढ़ी आएंगी तो रेंज एट क्या हो गए आपकी जीरो से इंफिनिटी अब उसके बाद डोमेन ऑफ जी लोग है हमेशा डिपाइंड होता है पॉस्टिव के लिए जीरो से इंफिनिटी एंड रेंज जी सेट of रियल नंबर्स होते हैं आपके डिके अब देखिए फ जी के लिए रेंज सबसेट ओप डोमेन ऑफ रेंज जी तो ये आपका यह तो क्या सेट अफ रियल नंबर्स है बाट मिरा ये क्या है मास इमड़ी से बनता किया है तो since range g is not subset of domain of f जो range of g है वो subset नहीं है domain of f तो आपको क्या करना पड़ेगा अब f of g उन elements ले defined है जिनकी image domain of f में हो तब आपको निकालना पड़ेगी क्या निकालने पड़ेगी domain of f of g निकालने पड़ेगी domain of f of g निकालने पड़ेगी आपको ठीक है तो वो क्या होगा यानि यह जो आपके range g है यानि क्या कहते है उन elements की image जो कि आपकी domain of f में हो तो x तो belong करेगा domain of g में और gx belong करेगा domain of f में वो सभी elements domain of g के जिनकी image क्या हो domain of f में हो domain of g क्या है आपकी 0 से infinity और gx क्या है आपका gx लोग ebx belongs to domain of f domain of f क्या है minus infinity से 1 है ठीक है x belongs to 0 से infinity and अब देखिए ये क्या है लोग ex belongs to इसका मतलब क्या है जो अपका लोग x है वो क्या सहरा less than equal to क्या आएगा बनाएगा इसका मतलब x such that x belongs to 2 से infinity and ये को क्या हो जाएगा 0 and x is less than e 0 is less than x is less than equal to e अब ये पर लोग e क्या ओवबन होगा जब एप एटी लोग लेते हैं तो 0 से e की बीच में आपकी बेल रहती है अब देखिए x इसमें belong करता है इसमें उनों क्या लेंगे indecession लेंगे e हमारा क्या होता है 3.1 पर होता है तो दोनों में common क्या है आपका ये वला common है देखिया आपका 0 से e ये क्या आपकी domain आगी इन सभी elements की image ना g की वो f में आती है ये आपकी domain of g आ ली अब आप निकाल लीजिए f of g x f of g x x क्या है आपका f of log e x f x 1- log e x तो जो आपका f of g होता है मैंने आपको बताया था इसके domain से इसके co domain तक इसके domain क्या है f of g की अब क्या पने जाएगी 0 से e 0 से e to r such that f of g x 1- log e base x तो ये आपका f of g अब देखिए second thing हमें क्या निकाल है क्या है इसकी रेंज सब्सक्राइब रेंज of g of f domain of g of set of r अब आपक x तो बिलोंग करेगा इसके domain में and fx किसमें बिलोंग करेगा g की domain में आना चाहिए of g x such that x domain of f minus infinity say 1 and fx under root 1-x domain of g 0 say infinity x x such that x belongs to minus infinity से 1 and अब यह देखिए 0 से infinity का मतलब यह 0 से क्या होगा बढ़ा होगा and इसका मतलब क्यों होता है greater than 0 x such that x belongs to minus infinity से 1 and square करता है 1-x greater than 0 x such that x belongs to minus infinity से 1 and यह क्यों हो जाएगा x minus 1 less than 0 यानि क्यों हो जाएगा x less than 1 मतलब x belongs to minus infinity से 1 open interval ठीक है तो क्या आगे आपका domain of g minus infinity से 1 open यह कि दोनों का मेले हुआ intersection 1 शामिल नहीं है इसमें तो open पे 1 आएगा आपका ठीक है यह domain आगी तो अब आपके निकालोगे g of fx g of fx fx है under root 1-x यह कितना हो जाएगा log of 1-x की पावर 1 by 2 यह 1 by 2 पीछे जाएगा 1 by 2 log 1-x तो आपका तो आपका g of f है domain क्या है minus infinity minus infinity से 1 to r such that g of fx 1 by 2 log 1-x 1 सबसे पहले आप domain and range निकालेंगे उसके बाद देखिए f of g है f of g का होता है g की domain से f के co domain तक होता है आपका मने को बताया था अब जो g की जो range है वो subset नहीं है अगर subset नहीं है तो भी उन elements के defined है जिनकी image domain of f में आती हो तो वो सबी element domain of g के जिनकी element domain of f में आती है image तो वहां से आपको निकालेंगे domain और फिर आप simply निकाल देंगे तो इस तरही किसे caution करना है आपको यह क्लिक लिए झाले थापको पर सुबटा पर पर कि लिए पर डपको अजरे यह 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 झाल झाल नेक्स कुछल देखिए if f from minus pi by 2 to pi by 2 to r and g minus will 7 to r we find as fx is equal to tangent x and gx is equal to under root 1- x square respectively describe f of g and g of f यहाँ पर आप देखिए हमें डोमेन दी हुए f यहाँ पर और डोमेन दी हुए है minus 1 to 1 range of f range of f tangent x है कि अग्रमेटरी फॉंक्षन है इसकी range होती है set of real numbers होती है and range of g range g क्या होगी अब देखिए इनिक एलिमेंट्स की image का set होगी range अब यह क्या है less than x is less than equal to 1 जब मैं square करूँगा x को इस less than equal to 1 ही रहे है ठीक है minus multiply कर दोगे son of inequality change होगी 0 minus 1 क्या मैं अट पस 1- x square है तो 1 add कर दूँँ दो साथ में 1- x square 1- 1 तो कितना आ गया 1 is greater than equal to 1- x square greater equal to 0 0 is less than 1- x square less than equal to 1 अब रूट लेऊंगा 1 ही रहा है गाई यह यह एपक्स की value है मेरी वो 0 से 1 के बीच में रहती है क्या आगी रेंज 0 से 1 के बीच में आ रहती है ठीक है अब देखिए अगर मैं निकालता हूँ अब देखिए रेंज ओफ जी अब से डोमेन ओफ एप का देखिए अब मैं जब यह लंबर की बात करता हूँ है मैं यहां पाई को लेंगा अब 22 बाई 7 तो यह तो कितना बनेगा मास्ट न्टू अपोन 14 बनेगा और यह कितना बनेगा 14 यह इंट्रवल यह है डोमेन ओफ अब यह मास्ट बन पंट सम्थिक होगा और यह बन पंट सम्थिक होगा तो यह जो आपका इंट्रवल है रेंज जी जीरो से बन इसके अंदर आ रही है इसका मतलब ल्डवेश्छ टूछ देफस्ट बन रही तो फ गशस्ट मेरा है क्या अंदर रूट नश सके रजाएंगा 10 अंदर रूट न टेस्टवल स्केल है जाएगा अब उसके बाद देखिए जी ओफ एफ मतलब रेंज एफ सबस्क्राइब करते हैं तो मेरी क्या है और डॉमेन क्या है यह इसका सबसेट नहीं है तो मुझे क्या करना पड़ेगा निकालने पड़ेगी डॉमेन ऑफ जी ओफ F, domain of G of F. वोस अभी ऐमेंट F के जिनकी इमेज किस्माथियो, domain of G. X such that X belongs to F and F belongs to domain of G. X belongs to domain of F. domain of F क्या है? minus 5 by 2 से plus 5 by 2. और F, X क्या है मेरा? tangent X belongs to domain of G. minus 1 से 1. X such that X belongs to minus 5 by 2 से 5 by 2. अब देखिये, tangent X belongs to minus 1 से 1. यानि यह इस तरीके से आएगा. ठीक है, अब यह आपके inverse geometric में आता है, कि यह किस पे होता है? अब निकाल लीजिए. अब निकाल लीजिए. अब लीजिए, G of FX, G of FX, FX क्यामेरा, 10 X, and minus 10 square X. तो इस तरीके से आपको, दो मेरें लीजिए के लिगाल लापने. नेक्स्ट कोशन देखें, तेख, Fx is equal to X-3, and Gx is equal to X square plus 1. 2 real functions, then find, and F of G and G of F. अब देखिए, domain of F, क्या होगा? X-3, X is equal to 0 होगा, उसी पे defined होगा, यही X, X is equal to 3, यही 3 से infinity. 3 से infinity होगा, range, अब यह domain है, means, X क्या 3 से बड़ा है, तो, X-3, is equal to 0, Fx क्या होगा, is equal to 0 होगा, तो range क्या हो जाएगी आपकी, 0 से infinity हो जाएगी, हो जाएगी. फिर, domain of G, सब पे defined है, range of G, देखो, X is equal to 0, for all X belongs to R, 0 0 से बड़ा होगा, and XK plus 1 is equal to 1, और all X belongs to R, Fx क्या हो गया, A के X से, बड़ी बड़ी होगी सारी, कितना जाएगा, 1 to infinity हो जाएगी, इसकी range, अब देखते हैं, यह range of F, subset हैं, और यह range of G, subset domain of F का, जो subset नहीं है, यहाँ पर क्या रहा है, 1 से infinity आ रहा है, और यहाँ पर क्या है, 3 से आपका infinity है, कॉशन में प्लस है, मानस नहीं है, तो कितना जाएगा यह, मानस 3 से infinity आएगा, कॉशन में प्लस दिया होगा है, ठीक है, तो इसकी range कितनी आ जाएगी, domain, मानस 3 से infinity आ जाएगी, तो देखिए, यह भी क्या है, इसके subset है, तो clearly, range of f, subset of domain of g, and range of g, subset of domain of f, therefore, both f of g, and g of f, exist करेंगे, निकालेजिए, f of gx, f of gx, gx क्या है आपका, xk प्लस 1, कितना आ गया, xk प्लस 1, प्लस 3, xk प्लस 4 आ गया, आपको आपको, आपको आई गया होगी, निकालना, आपको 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 आपक Let f be a real function given by fx is equal to ungroup x-2. Find each of the organ. हम एके करके सभी निकालेंगे. सबसे पहले आता है, हमें के निकाल रहा है, f of f निकालें. f of f मतलब range of f subset of domain होता है, अब देखिए, domain of f, क्या होगी, x-2 greater than equal to 0, x is greater than equal to, इन सब पर defined होगा, ठीक है, it means, 2 से infinity, अब और range क्या होगी, अब देखो, range मतलब, इसके elements की image का set, अब देखो, 2 या 2 से बड़े है, मैं पूट करूँगा, 2 तो क्या आएगा, 0 आएगा, 2.1 करूँगो, तो point A conduit आएगा, ठीक है, सब क्या आएगे, 0 या 0 से बड़े हैंगे, सब की image, तो range of f क्या होगी, 0 से infinity हो जाएगी, बट अभी range तो सब सब नहीं है आपकी domain का, तो since range of f सब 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 नहीं है, domain of f को तो आपको निकालने पड़ेगी, domain of f of f क्या होगा, एक्स बिलोंग्स टू, domain of f, and fx बिलोंग्स टू, domain of f, ठीक है, युकि मेरे दोनों क्या है, f ही है, इसके elements है, domain में, वो क्या जाएगे, उनकी image इसकी domain में आने चाहिए, एक्स बिलोंग्स टू, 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 अब जब भी आपके पास इस तरीके से आता है, तो फोल कैसे करते हैं उसको, यह क्या है, दो या दो से बड़ा है आपका, टे देन और इक्वल तू, टू, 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 स्क्वारिण बहुत साइट, x मैंश बिलॉग टो 4 x such that x belongs to 2C infinity and x is greater than equal to 6 यानि यह है 6C infinity यह 2C infinity है common क्या है 6C infinity आएगा domain क्या हो गई आपकी 6C infinity हो गई है अब आप निकालेंगे f of f f of f x f of under root x minus 2 यह जाएगा x minus 2 minus 2 यह जो आपका f of f है वो कांसे कहते है आपका f of f है ठीक है फिर आपका f of f है ठीक है फिर आपका तो अब आप यहां देखिए मैं f of f तो निकाल चुका हूं यह function एक और यह function एक आपका यानि इसकी range subset of इसके domain के तब है दिस्ट करेगा अब देखो range of f क्या है जीरो से सब्सक्राइब देखिए और दोमेन ओ एक अपने निकाली है सिक्स से इनिफिनिटी है अभी भी रेंज तो क्या है सबसेट नहीं है तुम्हें निकाल नहीं पड़े कि डोमेन इसकी सबसेटों डोमेन ओ दोमेन ओ एक अपने निकालने पड़ेगी डोमेन ओ एक हो क्या होगा इसकी डोमेन में होगा वह जो आपका एक एक से बिलोंग्स तो डोमेन ओ एक से डोमेन ओ एक है डोमेन ओ उसे इनिफिनिटी और एक से मेरें अडरूट एकस माइस तो बिलोंग्स तो 6 से इनिफिनिटी एकस बिलोंग्स तो तो से इनिफिनिटी और ये क्या होगा चैसे बड़ा होगा अंडरूट एकस माइस तो क्रेट दन इकवल तो 6 स्केरिंग कर दोंगा एकस के एकस माइस तो इनिफिनिटी तो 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 निकाल सकते हो f of f of f x क्या होगा f of f x कितना है अंडरूट до f except smins two f निकाला हुआ है मेरा यह होता है तो एक तो बहुत, यूल आंदराूट है विसके अंदर-अंडरूट है फिर जहां आप x है भाग क्या आएगा अब x-2 आएगा x-2-2-2 ये आगया f of f of fx पर f को डमेंग निकालने पड़ेगी ठीक है थर्ड वन मेरा पार्ट क्या है थर्ड पार्ट है f of f of f of f of 38 यानि मेरा x तो यह था अब ना पर क्या आगया 38 आ गया तुम देखो को जहां देखना 38-2 36 का अंडूट कितना जाएगा 6 6-2 4 4 का अंडूट 2 2-2 0 यह आपको कितना जाएगा अंडूट-0 बन जाएगा आपको यह x-2, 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 x-izersud, x-3 6-2-2 कितना आगे 4 तो मानस टू कितना आगे आपका जीरो आगे और लास्ट में एक कोशिनूर है एफ स्केर एक्स का मतलब होता है अन्हों को बताए हुआ है और यह इन्हों थो का वह रूझा ही जीरो यहांने एक्स मानस मानस तू का और जीरो टीरो फीós केर यहां अन्हों मनस थो आगे यहां एक्स मानस टू आगे थीर आपके बीस्क्राश्च अजयंगा हुआ इसकी म झाल झाल लेक्ष को सुन देखिए अच्छा कोशन है और यह कोशन है लेट fx is equal to 1 plus x जो is less than x less than 2 और 3 minus x 2 less than x less than 3 आपको निकालना है describe f of f निकालना है यह इसी टैप का एक ही कॉश्चन है अब देखिए दोमेन क्या है 0 से 3 है इसे की बीच में वेल शार्ट दिरी हुई है तो दोमेन और f तो क्या आगी जीरो से 3 अब बद अतियर रेंज की अब देखिए maximum value 2 है minimum 0 है 0 पुक्रों कितना आएगा 1 आएगा और 2 पुट करों कितना आएगा 3 है यह इस क्या होगी 1 से 3 और यह पर पुट करों 2 तो कितना आएगा 1 और पुट करों कितना आएगा 0 जो से कितना आ रहे 3 की बीच में आपको आएगी रहे जाएगी भाई यह एकस है मेरा इसकी वैलू 0 से 2 के बीच में है एकस की वैलू कितने आएगा प्लस एकस यह निए 1 इस लेस दन 1 प्लस एकस लेस दन 3 और यहां पर क्या है 3 मार्स एकस है आपका यहां पर पुट करोंगे 2 2 is less than x is less than equal to 3 minus x साइन चेंज होंगे कितना है आपका 3 minus x 3 minus 2 3 minus x 3 minus 3 0 1 is greater than 3 minus x is greater than equal to 0 1 greater than fx is greater than equal to 0 यनि कितने आगी 0 से 3 की पीच में आगी fx 0 से बड़ा है और 3 से छोटा है कहांगे हमारे यह रहा 0 से 1 और 1 से 3 तो रेंज भी क्या होगी हमारी 0 से 3 के पीच में होगी तो तो तुझे रेंज है सबसाट ओप दोमेन अब जी f of f exist अब देखिए निकालेंगे कैसे अब देखो इसे मेरा fx डिफैंट किस पे था जब एक्स जीरो से 2 के बीच में हो तो यह होगा अब मेरा एक्स वाला यह है मैं देखना पड़ेगा देखो एक्स कितना आएगा ने नोóc से और भ्रक में आपक्स ठीक है 3 मास ज़र 2 is less than x less than 3, 3 minus x का मतलब, minus 2 greater than minus x is greater than equal to minus 3, ठीक है, तो कितना जाएगा, 1, 3 minus x less than equal to 0, इसी के अंदर रहेगा, तो यह कितना जाएगा, 3, 1 plus 3 minus x, कितना जाएगा, जाएगा, 2 plus x कब, जब 0 is less than x, एस less than equal to 1, और यह, इस x greater than 1, less than equal to 2, और यह, 2 greater than x is less than equal to 3, यह कितना बन जाएगा, 2 minus x और यह बन जाएगा, 4 minus x, 0 is less than x, is less than equal to 1, 1 less than x less than equal to 2, 2 less than x less than 3, तो आपको यहां यह देखना था जो बन प्लस एक से किसके बीची में लाई करेगा उसे तो आपको अड्जेस्ट करना था यह था आपकी एक्सराइज थैंक्यू अन्यवेश नाइस ते